So hello dear students, welcome to most affordable and trusted platform G Centric. तो आज हम लोग एक ऐसे सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे जिसको लेंथ वाइज बहुत ही बड़ा माना जाता है, जिसके नाम से स्टूडेंट कई बार घबराने लगता है कि पावर सिस्टम हमें नहीं आता। जी हाँ, सही सुना, मैंने उसका नाम ले ही लिया है जिसका नाम है पावर सिस्टम। इस सब्जेक्ट को अगर सीखना है ना तो आपको कम से कम कुछ फंडामेंटल नॉलेज होना चाहिए, कुछ बेसिक चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए, और इसमें ये सब्जेक्ट कम से कम थ्री टू फोर सब्जेक्ट का नॉलेज मांगता है, like control system, network, electrical machine, ठीक है। और इनको बहुत ही क्रिएटिव फॉर्म में पढ़ना पड़ता है अगर इसको, इस सब्जेक्ट को वाकई किसी एग्जाम के लेवल पे, इस किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लेवल पे अगर हमको प्रिपेयर करना है तो। क्योंकि इस सब्जेक्ट की सबसे बड़ी आ, क्या बोल सकते हैं हम लोग, आयरनी ये है कि इसके अंदर टॉपिक्स बहुत है, इसके अंदर टॉपिक्स है तो स्टूडेंट्स कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कौन से टॉपिक को हमें ज्यादा प्रायोरिटी देना है, कौन से टॉपिक को कम प्रायोरिटी देना है। तो मैं G-Centrick App पर बहुत ही क्रिएटिव फॉर्म में, बहुत ही मजेदार तरीके से, बिल्कुल बेसिक से लगाकर एडवांस तक इस सब्जेक्ट को डील कर रहा हूं और काफी स्टूडेंट बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं इस सब्जेक्ट को। काफी क्रिएटिव फॉर्म में बना रहा हूं कि किस तरीके से एक कॉम्पैक्ट इंफॉर्मेशन के साथ जितनी हमें किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए लाइक GATE, ESC, SSC किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए अगर हमें जाना है तो उसके लिए कितना नॉलेज की रिक्वायरमेंट है। जरूर नहीं कि आपको ये पूरा का पूरा बुक के बुक आपको आना चाहिए, जरूर नहीं है, बिल्कुल जरूरी नहीं है। कौन से एग्जाम्स में कौन से टॉपिक का इंपॉर्टेंस ज्यादा होता है, इसका आपको अगर थोड़ा भी इल्म है तो आप बहुत ही अच्छे से इस टॉपिक को सीख सकते हैं, क्योंकि machine, electrical machine and power system, these are the two fundamental subjects. अगर आपके फंडामेंटल्स बहुत ही अच्छे हैं तो इन दोनों सब्जेक्ट्स को बहुत ही अच्छे से सीखा जा सकता है। अभी मैं बात कर रहा हूं पावर सिस्टम की, और आपके लिए ट्रेलर में पेश है इसका एक नमूना जिसके अंदर आप पाएंगे किस तरीके से G-Centrick एप्लीकेशन पे, जो कि प्ले स्टोर से डाउनलोड की जा सकती है, उस पर किस तरीके से लेक्चर चल रहा है, उसका ट्रेलर देखिए। ट्रांसमिशन जो है आपका, जो पावर ट्रांसमिशन है या ट्रा-, पावर ट्रांसफर है जो वन एंड से दूसरे एंड पे जाएगा, वो हायर वोल्टेजेस पे रहेगा तो ज्यादा इकोनॉमिकल रहेगा, क्योंकि power transfer is proportional to voltage square. ठीक है, मैंने एक चीज बताई थी आपको, एक फॉर्मूला बताया था P equal to EV upon X sine del, ये अब तो हम डिराइव भी कर चुके हैं ना। तो ये दोनों वोल्टेज लगभग लगभग अगर बराबर हो जाए तो पावर ट्रांसफर वोल्टेज स्क्वायर के ऊपर प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, मतलब voltage is proportional to power is proportional to voltage square, power transfer. तो हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हायर टू हायर वोल्टेजेस पर अगर होगा, हम अगर मान लो कन्वेंशनल एग्जाम हमारा आगे चल के निकलता भी तो पहले प्री निकलेगा फिर कन्वेंशनल निकलेगा, ठीक है। तो प्री और कन्वेंशनल के बीच में बहुत टाइम है, तो अगर कुछ ऐसा टॉपिक रह भी जाता है तो उसको हम लोग उन चार या पांच महीनों में कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा भरोसा रखिएगा, और मैं वन बाय वन क्या करूंगा, हर एक टॉपिक के एंड में आपको शॉर्ट समरी बताते जाऊंगा उसमें क्या क्या किया है हम लोगों ने, क्योंकि दिमाग में आपको लाइब्रेरी जैसा जमाना बहुत जरूरी है। नहीं तो क्या होता, बड़े सब्जेक्ट्स में स्टार्ट तो कर देते हैं आप, पर कहीं ना कहीं जाके कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये टॉपिक कहाँ से पढ़ा था, कहाँ नहीं पढ़ा था। तो वन बाय वन या क्या करूंगा मैं, जब टॉपिक कंप्लीट होगा तो आपके सामने मैं लाइब्रेरी में बना दूंगा। तो इसीलिए मैंने पावर सिस्टम ट्रांसमिशन को क्या किया है, चार हिस्सों में डिवाइड किया। चार को डेरिवेशन फिर भी करवाऊंगा, ठीक है, डेरिवेशन कराऊंगा और सिंप्लीफाई वर्जन में कराऊंगा कि जिससे आपको फॉर्मूले याद रहे, और लास्ट में मैं समरी भी कराऊंगा। हर एक टॉपिक के लास्ट में मैं समराइज करूंगा और जब ये चारों पढ़ लेंगे तो मैं एक समराइज करके ट्रांसमिशन का समरी बताऊंगा, जिससे कि आपको आइडिया हो जाएगा और अच्छे क्वांटिटी में यहां पर क्वेश्चंस होंगे, जिससे कि आप कॉन्सेप्ट के साथ साथ क्वेश्चन को भी एक्सप्लोर कर पाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली आपको एग्जाम में क्वेश्चन करना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट कितना जानते हो, मैं बार बार रिपीट करता हूं कि जो गेन कर रहे हैं उसको हमको एग्जीक्यूट करना है। It shows the property of inductance. अगर किसी वायर से करंट जा रहा है, करंट जा रहा है तो वो क्या हो जाएगा, magnetic flux, magnetic field lines या मैग्नेटिक फ्लक्स सेटअप करेगा। उसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो फ्लक्स लिंक है जो प्रोपोर्शनल टू करंट, और करंट का प्रोपोर्शनल टू कांस्टेंट हटेगा तो L equal to N phi by I. इस तरीके से ये इस वायर के अंदर इंडक्टेंस भी प्रेजेंट होगा और इंडक्टेंस असल में डिसिपेट नहीं करेगा, ये क्या करेगा, स्टोर करेगा, ठीक है। ऑलरेडी मैं इंडक्टेंस के बारे में बता चुका हूं, हाफ एल आई स्क्वायर वगैरह में एनर्जी स्टोर करेगा, अभी बहुत ज्यादा उस पे ऊपर बात नहीं करते। ये कुछ इस तरीके से रफ सरफेस है, रफ सरफेस ऑफ कंडक्टर की वजह से कोरोना और ज्यादा डोमिनेटिंग हो जाता है, ठीक है। बाकी कोरोना को मैं अभी यहां पर नहीं पढ़ाऊंगा और डिटेल में अलग से पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो अभी आप कोरोना का ये समझ लीजिए कि बैड वेदर में हमारा क्या करेगा, एयर को भी, सराउंडिंग एयर को भी क्या कर देगा, आयनाइज कर देगा, और उसमें कौन सा लॉस हो सकता है, ये V square into G, leakage current के फॉर्म में हमारा लॉसेस होने लगेंगे, ठीक है। तो यहां पर एक V square, just, just like I square R, यहां पर हो जाएगा V square into G. But ये जो इफेक्ट होता है ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन के केस में, सो ये तो सिर्फ ट्रेलर था, इसका अगर फुल वर्जन देखना है जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा हम लोगों ने न्यूमेरिकल डिस्कस करे हैं विथ थ्योरी, जितना सफिशिएंट थ्योरी होना चाहिए वो सब कुछ डिस्कस किया है। और अगर इसका फुल वर्जन आपको देखना है तो आज ही डाउनलोड करिए अपने प्यारे प्ले स्टोर से, जी सेंट्रिक टाइप करिए, G Centrick App को डाउनलोड करिए, उसके अंदर स्टोर सेक्शन में जाइए, स्टोर सेक्शन में आप अपनी रिस्पेक्टिव ब्रांच जो कि इलेक्ट्रिकल है उसको सिलेक्ट करिए। इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम में जाने के बाद आपको पावर सिस्टम मिलेगा। पावर सिस्टम के अंदर ये लेक्चर को आप फुल वर्जन में एंजॉय कर सकते हैं एट अफोर्डेबल प्राइस, ठीक है गाइस। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।